Hello everyone, this is Harsha, welcome to my channel Crypto Hindi. So hi guys, आज की video very very important and special video है। सो अगर आप P2P trading में इन्वॉल्व है तो इस पर्टिकुलर वीडियो जरूर एंड तक वॉच करना, क्योंकि आप इस वीडियो नहीं देखा तो अभी कुछ नया स्कैम चल रहा है, P2P trading का स्कैम चल रहा है। विदाउट your knowledge आप इस स्कैम में पार्ट हो सकते हैं एंड आपका बैंक अकाउंट भी फ्रीज हो सकता है एंड आपको साइबर क्राइम डिपार्टमेंट से नोटिस भी आ सकता है। सो वीडियो जरूर एंड तक देखना। सो इस पर्टिकुलर P2P scam कैसे ऑपरेट करते हैं आपको एक्सप्लेन करूंगा एंड इसमें अगर आपको प्रिकॉशन लेना है तो अगर आप रेगुलर P2P trading कर रहे हो तो क्या-क्या प्रिकॉशन लेके आप इस पर्टिकुलर नोटिसेस और अकाउंट फ्रीजेस को कैसे अवॉइड कर सकते हो, वो सारे डिटेल्स इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। सो मेरा बैंकिंग इंडस्ट्री में कुछ फ्रेंड्स एंड सोर्सेस है, उसके थ्रू आया थोड़ा इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको इसमें शेयर करूंगा। सो, जरूर वीडियो एंड तक देखना। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम आते हो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड जो भी डाउट्स है क्लैरिफिकेशन है कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। इस वीडियो का लाइक टारगेट जो है 500 लाइक्स, तो अभी के अभी वीडियो लाइक बटन के ऊपर क्लिक करना एंड इस पर्टिकुलर वीडियो आपकी क्रिप्टो फ्रेंड्स और कम्युनिटी ग्रुप्स में जरूर शेयर करना, क्योंकि इस टाइप ऑफ स्कैम्स में विदाउट नॉलेज अगर आप फंस गए तो आपका अकाउंट फ्रीज हो सकता है एंड पुलिस नोटिस भी आ सकता है। सो आपको वेरी केयरफुल रहना क्योंकि इसका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट असर हो सकता है आपका क्रिप्टो ट्रेडिंग में। So let's begin the video guys. So guys, first thing, आपको P2P trading के बारे में ऑलरेडी आइडिया होगा, इमेजिन करके वीडियो कंटिन्यू कर रहा है। सो ये ओनली P2P traders के लिए वेरी इंपॉर्टेंट थिंग है। सो फर्स्ट थिंग, आपको नॉर्मल स्कैम्स के बारे में आपको आइडिया होगा। सो जस्ट सिंपल एग्जांपल के थ्रू आपको एक्सप्लेन करूंगा। सो, इस टाइप का स्कैम्स आपको ऑलरेडी बहुत सारा अवेलेबल है। इसके ऊपर एक सीरीज भी है नेटफ्लिक्स में, जम तारा करके, उस सीरीज जरूर देखना। इसमें बेसिकली क्या होता है, रैंडम स्कैमर जो है रैंडम नंबर्स को कॉल करके other some interesting things offer करते हैं। लाइक आपको मे बी हॉलीडे मिल गया फ्री में, आपको थाउजेंड रुपीज सेंड किया तो आपको ये हॉलीडे पैकेज फ्री में मिल सकता है 2 लाख का, और आपको लॉटरी मिल गया बोल के कुछ स्कैम करते। और कुछ लोग जो है OLX में और दूसरा साइट्स में सस्ते प्राइस में प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं। लाइक आईफोन को टेन थाउजेंड रुपीज और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में सेल में लगाते एंड हम मिलिट्री से बोल के उसमें फंड्स लूट करके स्कैम्स को इम्प्लीमेंट करते हैं। सो ये बेसिक स्कैम है। इसमें बेसिकली स्कैमर जो है मिस्टर स्कैमर कोई भी विक्टिम को पकड़ते हैं, उसको बकरा बनाते हैं एंड वो फंड जो है इसका बैंक अकाउंट में, स्कैमर का बैंक अकाउंट में डायरेक्टली लेके इसका स्कैमर का बैंक अकाउंट भी दूसरा थर्ड पार्टी और सम अदर बकरा से केवाईसी लेके उससे बनाया होगा, उसमें विड्रॉ करके इमीडिएटली एटीएम से विड्रॉ करके स्कैमर जो है फरार होता है एंड किसी को भी पकड़े नहीं जाते। सो, ये नॉर्मल स्कैम्स ऐसा वर्क होता है। सो, इसी स्कैम्स में अभी थोड़ा हाइब्रिड मॉडल आ गया with the help of crypto P2P trading. So इस हाइब्रिड मॉडल स्कैम्स कैसे ऑपरेट होता है आपको एक्सप्लेन करूंगा with simple step by step. So अभी आपको P2P scam calls के बारे में डिस्कस करूंगा।
सो, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। सो फ़र्स्ट स्कैमर क्या करते हैं? एक पी टू पी एक बकरा को इस टाइप का बकरा विक्टिम को आइडेंटिफाई करता है एंड उसको रेडी करते हैं ताकि वो इस पर्टिकुलर यूज़र्स को टेन थाउज़ेंड सेल करे। लाइक मान लीजिए बकरा ने एक ओ एल एक्स में ऐड देखा टेन थाउज़ेंड का, इस स्कैमर ने इस विक्टिम को कन्विंस किया, अगर मुझे आप टेन थाउज़ेंड भेज दिया तो मैं आपको आईफोन सेंड कर दूँगा। सो, अभी विक्टिम रेडी है। उसके बाद स्कैमर क्या करते हैं? P to P trading account so मुझे इस पर्टिकुलर स्टोरी के बारे में थ्रू my banking industry में कुछ फ्रेंड्स है, उस फ्रेंड्स के थ्रू मुझे ये नॉलेज मिला क्योंकि वो लोग बैंकिंग इंडस्ट्री में है, उधर उसको साइबर क्राइम पुलिस से मल्टीपल ऐसा मेल्स आया कपल ऑफ़ मेल्स एंड उसने, उस फ्रेंड्स को पता है मैं क्रिप्टो में हूँ करके मुझे कॉल करके मेरा ओपिनियन लिया लाइक ये पी टू पी ट्रेडिंग क्या होता है, क्योंकि बैंकिंग इंडस्ट्री में आइडिया नहीं किसी को पी टू पी ट्रेडिंग क्या है क्रिप्टो ट्रेडिंग है। सो वो फ्रेंड मुझे कॉल करके इस particular like cyber crime complaint के बारे में एक्सप्लेन किया। सो, तब जाके मुझे ये कंप्लीट स्टोरी समझ में आया। सो, उसमें बेसिकली क्या हुआ, आपको ये स्कैमर है ना, ये स्कैमर स्कैम विक्टिम को रेडी किया, उसका फंड सेंड करने के लिए रेडी है विक्टिम अभी। उसके बाद ये स्कैमर ने मेरा जो एग्जांपल में है उसमें पैक्सफुल एक पी टू पी एक्सचेंज है क्रिप्टो एक्सचेंज उसमें ये स्कैम हुआ है। सो पी पैक्सफुल में क्या हुआ, ये स्कैमर ने विथ अननोन केवाईसी एक अकाउंट ओपन किया, उसमें से एक P to P buy order place किया। सो लाइक इधर विक्टिम जो है टेन थाउज़ेंड सेंड करने के लिए रेडी है, ten thousand rupees in INR and scammer जो है पी टू पी ट्रेडिंग में जाके टेन थाउज़ेंड रुपीज आईएनआर का बिटकॉइन और यूएसडीटी को बाई ऑर्डर प्लेस किया। उसके बाद कोई भी अदर थर्ड पार्टी ट्रेडर जो है उस पी टू पी ऑर्डर को लेके उसको बाई करने के लिए आ, मतलब आ, आ, कल अकाउंट डिटेल्स इसमें सेंड कर है। सो मतलब इस पर्टिकुलर यूजर जो है इसमें अकाउंट डिटेल्स जो है इस पर्टिकुलर यूजर का इसमें दिख जाएगा। सो, उसके बाद ये स्कैमर जो है इस पर्टिकुलर अकाउंट डिटेल्स जो कलेक्ट किया, ये पी टू पी ट्रेडर क्या करता है, बिटकॉइन परचेस करना है तो विद पी टू पी इस पी टू पी ट्रेडर का bank account details share करता है। सो, अभी स्कैमर क्या करता है, इस पी टू पी ट्रेडर का अकाउंट डिटेल्स लेके ये विक्टिम जो बकरा जो है रेडी है उसको भेज देता है। सो, देख सकते हैं share P to P trader account details to victim. So अभी विक्टिम क्या करता है, सो वो उसको दस हजार में आईफोन मिल रहा करके उस अकाउंट डिटेल्स जो भी स्कैमर सेंड किया उस अकाउंट डिटेल्स अकाउंट्स में टेन थाउज़ेंड रुपीज ट्रांसफर कर देता है, like send money. So once ये फंड आने के बाद स्कैमर क्या करता है, इस विक्टिम का नंबर को ब्लॉक कर देता है एंड विक्टिम का सारा कनेक्शन विद स्कैमर जो है कट हो जाता है एंड स्कैमर को स्लोली रियलाइज हो जाता है कि वो बकरा बन गया है। सो, अभी ये स्कैमर क्या करता है, इस पर्टिकुलर यूजर को फंड ट्रांसफर, ये विक्टिम जो फंड ट्रांसफर करने के बाद स्क्रीनशॉट लेके पी टू पी ट्रेडिंग में उस ट्रांजैक्शन डिटेल्स एंड स्क्रीनशॉट जो है पी टू पी ट्रेडर को शेयर करता है। सो, अभी पी टू पी ट्रेडर क्या करता है, बेसिकली टेन थाउज़ेंड उसका अकाउंट में आ गए तो ऑब्वियसली क्रिप्टो को रिलीज कर देता है। सो, उसके बाद P to P trader funds आगे करके फंड्स को रिलीज कर देता है। अभी स्कैमर क्या करता है, तुरंत उस क्रिप्टो को उस पैक्सफुल और कोई भी एक्सचेंज से विड्रॉ करके दूसरा personal wallet like MetaMask Trust Wallet में ट्रांसफर कर देता है, उधर से मिक्सिंग करके दूसरा एक्सचेंज में भेज देता है।
एंड वहाँ से वो कैश आउट करता है। सो, ये कंप्लीट प्रोसेस में अगर आप देखा तो दो विक्टिम्स है। फ़र्स्ट विक्टिम जो है ये बकरा बोल सकते हैं इसको। सो, क्योंकि इसको पता है दस हज़ार में कोई आईफोन नहीं दे सकता है फिर भी ये लालच में जाके इसको फंड भेज दिया। ये फ़र्स्ट बकरा है। एंड सेकेंड विक्टिम जो है ये P trader so P trader को इस कंप्लीट सीनियर के बारे में कुछ आइडिया नहीं है बट इसमें ऑटोमेटिकली इन्वॉल्व हो जाता है। सो, आप भी एक पी टू पी ट्रेडर है तो अगर आप भी प्रिकॉशन नहीं लिया तो विदाउट योर नॉलेज आप इस स्कैम में पार्ट हो सकते हैं। सो, अभी इस होल सिनेरियो के बाद क्या होता है? इस पर्टिकुलर बकरा जो है विक्टिम जो है साइबर क्राइम पुलिस में अगर थोड़ा अच्छा बकरा है तो नॉर्मल बकरा जो है उसको कंप्लेंट करना भी नहीं पता। सो, अच्छा वाला बकरा है तो ये क्या करता है साइबर क्राइम पुलिस डिपार्टमेंट में कंप्लेंट करता है। सो, कंप्लेंट करके उसको इस यूज़र के पास क्या डिटेल्स है मोबाइल नंबर है स्कैमर का एंड स्कैमर का अकाउंट डिटेल्स है। सो, इस सिनेरियो में स्कैमर का अकाउंट डिटेल्स क्या है पी टू पी ट्रेडर का अकाउंट डिटेल्स। सो मतलब अगर आप पी टू पी ट्रेडिंग में इसमें इन्वॉल्व हुआ तो आपका account details cyber crime department में जाएगा थ्रू विक्टिम। सो अभी विक्टिम जो है आपका अकाउंट डिटेल्स एंड स्कैमर का मोबाइल नंबर साइबर क्राइम में दे देता है। एंड साइबर क्राइम डिपार्टमेंट क्या करते हैं, first precautionary step for cyber crime. So ये यूजुअल प्रोसेस है, एक नोटिस भेज देता है to the bank. So bank को नोटिस भेज के ये सो एंड सो अकाउंट जो है एक फ्रॉड में इन्वॉल्व है, ये फ्रॉडस्टर किसी दूसरा यूजर्स को टेन थाउज़ेंड में आईफोन भेजता करके बकरा बनाया एंड फंड्स इस अकाउंट में लिया। सो तुरंत इस अकाउंट को फ्रीज कीजिए करके साइबर क्राइम पुलिस जो है बैंक को इंस्ट्रक्शन भेजता है विद ए नोटिस। सो अभी बैंक क्या करता है, बैंक का ऑब्वियसली ड्यूटी है साइबर क्राइम से जो भी ऐसा नोटिस आता है उस अकाउंट को इमीडिएटली ब्लॉक करके फ्रीज कर देता है। इसके बाद क्या होगा, इस अकाउंट में किसका अकाउंट फ्रीज हुआ, स्कैमर का नहीं, so victim P to P trader का अकाउंट जो है फ्रीज हुआ, क्योंकि ये विक्टिम जो है directly P to P trader account में फंड्स भेजा थ्रू स्कैमर। सो अभी स्कैमर पी टू पी ट्रेडर को आइडिया भी नहीं है फंड्स इस स्कैमर ये स्कैम के थ्रू आया करके। सो अभी स्कैमर का sorry P to P trader का अकाउंट फ्रीज हो गया एंड उसके बाद साइबर क्राइम डिपार्टमेंट उस अकाउंट डिटेल से केवाईसी निकाल के एड्रेस एंड आधार डॉक्यूमेंट्स भी मांग लेता है। सो उस डॉक्यूमेंट्स को लेके साइबर क्राइम डिपार्टमेंट उस एड्रेस में भी नोटिस भेज सकते हैं, लाइक आप इस पर्टिकुलर क्राइम में इन्वॉल्व है सो आप इसका एक्सप्लेनेशन देना है, सो कभी कभी पुलिस भी जा सकता है। सो ये कंप्लीट सिनेरियो में आपको विदाउट एनी नॉलेज आप इस स्कैम में फंस जाते हैं, क्योंकि बाकी लोगों को क्या पता है जिस अकाउंट में फंड्स गया है वो ही स्कैमर है। सो उस यूजर्स को कुछ नहीं पता है ये क्रिप्टो ट्रेडिंग हुआ कि पी टू पी ट्रेडिंग में आपने भेजा करके, क्योंकि फंड जो है आपके अकाउंट में आया through the directly from the victim and victim को भी लगेगा आप ही स्कैमर हो। सो इस कंप्लीट सिनेरियो में विदाउट योर नॉलेज आप स्कैम में पार्ट हो सकते हैं एंड ये बहुत ही बड़ा इंपैक्ट हो सकता है आपका लाइफस्टाइल में, क्योंकि आपको साइबर क्राइम से नोटिस आता है, आपका bank account freeze हो जाता है एंड आपका फंड जो है कंप्लीटली लॉक हो जाता है। सो ये इस टाइप का स्कैम्स अभी ज्यादा हो रहा है क्योंकि पी टू पी ट्रेडिंग में अभी ज्यादा वॉल्यूम्स आ रहा है, क्योंकि मेजर एक्सचेंजेस में payment gateway through like account transfer और पेमेंट गेटवे ट्रांसफर जो है फ्रीज हो गया है।
सो, इसीलिए आपको ध्यान में रखना होगा। एंड ये मेरा स्टोरी जो मैंने बताया एक आ, मेरा बैंकिंग सोर्स है पैक्सफुल एक्सचेंज का विक्टिम का बारे में स्टोरी है। अभी एक और विक्टिम जो है मैंने ट्विटर में देखा मिस्टर दीपक। सो इसका पोस्ट मैंने देखा इसको directly cyber crime department police department से नोटिस आया। एंड इसका भी सेम स्टोरी है इसका अकाउंट भी फ्रीज हो गया। एंड इसमें आप देखा तो ये इंसिडेंट जो है kucoin एक्सचेंज में हुआ है। एंड kucoin में इस पर्टिकुलर सिनेरियो के थ्रू kucoin भी ट्राई कर रहा है हेल्प करने के लिए बट इस कंप्लीट थ्रेड देखा तो लास्ट में इसने बैंक का जो मेल किया उसमें ऑटोमेटिक ये ऑटोमेटिक रिप्लाई है। थ्री डेज़ में रिजोल्यूशन मिलेगा करके रिप्लाई आया। बट मेरे हिसाब से, मेरे सोर्सेज के हिसाब से इस टाइप ऑफ़ सिनेरियो में आपका अकाउंट फ्रीज होने के बाद आपका अकाउंट अनफ्रीज होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। सो थ्री डेज़ में नहीं होगा थ्री मंथ्स भी हो सकता है एंड एक साल तक भी जा सकता है। क्योंकि बैंक जो है, आपका स्टोरी जो भी आप बताया बैंक्स को नहीं पता आरबीआई को नहीं पता, किसी को भी नहीं पता P2P trading क्या है। आपको एक्सप्लेन करना फ़र्स्ट डिफ़िकल्ट टास्क है। सेकंड डिफ़िकल्ट टास्क वो कन्विंस होने के बाद भी बैंक को राइट नहीं है अनफ्रीज करने के लिए, क्योंकि बैंक सारा रेगुलेटेड है एंड उसका सिंपल इंस्ट्रक्शन है। सो साइबर क्राइम डिपार्टमेंट ने बैंक को इंस्ट्रक्शन दिया to freeze the account. So अगर आप उस अकाउंट को अनफ्रीज करना है तो सेम सोर्स से आपको अनफ्रीज का नोटिस आना चाहिए। सो, मतलब साइबर क्राइम डिपार्टमेंट से ही नोटिस जाना है बैंक को टू अनफ्रीज दैट अकाउंट, तब जाके आपका अकाउंट अनफ्रीज होगा। तब तक अकाउंट अनफ्रीज होने का चांस ही नहीं है। आप कितने भी एक्सप्लेन करो बैंक्स को, आप बैंक्स ऐसा ऑपरेट नहीं करते क्योंकि उसका एक रेगुलेशन है, उसका एक गाइडलाइंस है। सो उसको साइबर क्राइम डिपार्टमेंट से नोटिस आने तक वो अनफ्रीज नहीं करेगा। सो, ये आपको वेरी इंपैक्ट कर सकता है आपका। सो, इसलिए आपको मल्टीपल प्रिकॉशंस लेना होगा इस टाइप का स्कैम्स को अवॉइड करने के लिए। सो, आपको टू थ्री टिप्स दे दूँगा। सो फर्स्ट टिप जो है, आप जो भी P2P trading कर रहे हो तो उसमें आपका जो भी फंड्स आ रहा है सो उस क्रिप्टो यूजर का सेम प्रोफाइल नेम से मैच हो रहा है कि नहीं चेक करना, क्योंकि कभी कभी नरेशन में आपको बैंक स्टेटमेंट में नरेशन में कभी कभी नाम नहीं आता, but most of the times नाम आया था नरेशन में। अगर नाम आए तो नाम को आप मैच कर सकते हैं। सो बाइनेंस एक्सचेंज और किसी एक्सचेंज में कर रहे हो तो उस यूजर का नाम बाइनेंस में क्या दिखा है सेम नेम से आ रहा है कि नहीं चेक करना, ये फर्स्ट रूल है। सेकेंड एंड इंपॉर्टेंट रूल जो है, आपको प्रोमिनेंट और प्रॉमिसिंग एक्सचेंजेस में P2P trading करना है। लाइक बाइनेंस में अगर ट्रेडिंग कर रहे हो तो इसमें भी आप देख सकते हैं, इधर देख सकते हैं ये वेरीफाइड टिक मार्क रहेगा, yellow tick mark. So verified merchant with high trading volume. So इस टाइप ऑफ यूजर्स के साथ ही आपको, इस टाइप ऑफ यूजर्स के थ्रू ही आपको इस पर्टिकुलर ट्रेडिंग जो है आपको करना होगा। सो अगर आप अदर यूजर से किया तो आपका रिस्क जो है, रिस्क ऑफ लूजिंग फंड्स और risk risk of getting involve in this cyber crimes ज्यादा है। एंड अनदर इंपॉर्टेंट थिंग जो है, आपको अगर आप फंड्स का चिंता है तो आप मेरे हिसाब से P2P trading के लिए अलग bank account ओपन कीजिए एंड उसमें ओनली P2P trading का ट्रांजेक्शन कीजिए एंड रेगुलरली आपका फंड जो है ऑपरेटिव दूसरा अकाउंट में मूव कीजिए। अगर आप वो अकाउंट फ्रीज हुआ तो भी आपको ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस और फाइनेंशियल सपोर्ट का लॉस नहीं होगा। सो, ऐसा आप कपल ऑफ़ स्टेप्स मेजर्स लेके आप इस इस कंप्लीट स्कैम इवेंट से अवॉइड कर सकते हैं एंड रिड्यूस कर सकते हैं आपका रिस्क एंड जब भी आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपको पक्का उसका नाम वो सब डिटेल्स चेक करना होगा। सो, ये गैस आज का video all about new type of P to P scam calls इसके बारे में आपको आइडिया दिया क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग है। सो, बहुत सारा इंडियन यूजर जो है अभी पी टू पी ट्रेडिंग में यूज कर रहा है क्योंकि सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस का सम इश्यूज चल रहा है। सो, इस टाइप में इस टाइप का नया नया स्कैम्स आ रहा है। सो, इसका अगर थोड़ा भी आप नेग्लिजेंस दिखाए तो आपका कंप्लीट ट्रेडिंग कैरियर में इंपैक्ट हो सकता है। सो, ये गैस आज का video all about P to P trading scam call. So ये वीडियो आपको थोड़े भी हेल्पफुल लगा, अच्छा लगा, मेरा चैनल को फर्स्ट टाइम आ रहा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड जो भी डाउट्स है क्लैरिफिकेशन है कमेंट्स में मेंशन करना। एंड उसके साथ साथ इस टाइप ऑफ स्कैम में अगर आप आप भी एक विक्टिम हुआ तो आप भी बैंक्स को कन्विंस करने में डिफिकल्ट डिफिकल्टी फेस करा तो आप कमेंट सेक्शन में आप मेंशन कर सकते हैं। एंड अगर आपको चाहिए तो ये वीडियो उस बैंक्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि उस यूजर्स को भी थोड़ा आइडिया मिल जाएगा P to P trading scam में आप कैसे फंसा है। सो, ये गैस आज का video all about this. That's all, thanks for watching, जय हिंद।